कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।
CM योगी का प्रयागराज दौरा, संघ प्रमुख मोहन भागवत से करेंगे मुलाकात। उत्तर प्रदेश महोत्सव में पहुंचे वन एवं पर्यावरण मंत्री, महोत्सव में प्रदर्शनी का लिए जायजा। लखनऊ में ग्लोबल इन्वेस्टमेंट समिट का होगा आगाज, यूपी पार्टनर बनेगा सिंगापुर। बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों के प्रति सरकार हुई गंभीर, नगर विकास मंत्री एके शर्मा ने किया निरीक्षण। देवरिया में दबंगों ने युवक पर धारदार हथियार से किया हमला, पीड़ित ने एसपी से लगाई न्याय की गुहार। नमस्कार, आप देख रहे हैं prime TV और मैं हूं आपके साथ नंदिनी यादव। वक्त हो चुका है उत्तर प्रदेश की बड़ी खबरों का रुख करते हैं खबर की ओर। सूबे के मुखिया CM योगी आदित्यनाथ आज प्रयागराज दौरे पर है। बता दें, CM योगी अपने दौरे के दौरान संघ प्रमुख मोहन भागवत से करेंगे मुलाकात। CM और संघ प्रमुख की कई अहम मुद्दे पर बातचीत होगी। इसके साथ ही CM योगी संघ के एक कार्यक्रम में भी शामिल होंगे। बता दें कि सूबे के मुखिया CM योगी आदित्यनाथ आज प्रयागराज दौरे पर हैं, जहां वो संघ के प्रमुख मोहन भागवत से मुलाकात करेंगे। CM और संघ प्रमुख की कई अहम मुद्दों पर बातचीत भी होगी। इसके साथ CM योगी संघ के एक कार्यक्रम में भी शामिल होंगे। और इस खबर पे अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे संवाददाता पवन हमारे साथ जुड़ रहे हैं। पवन, आज CM योगी आदित्यनाथ का प्रयागराज दौरा है और वो प्रमुख मोहन भागवत से मुलाकात भी करेंगे।
बिल्कुल नंदिनी, संगम नगरी प्रयागराज में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की बैठक है जो 16 तारीख से चल रही थी। हालांकि जो संघ की बैठक है वो बीते कल को समाप्त हो चुकी है, लेकिन आज सुबह के मुखिया योगी आदित्यनाथ प्रयागराज के दौरे पर है और वो लखनऊ से सीधे जहां पर संघ की बैठक चल रही है वहां पर उनका उड़न खटोला उतरेगा और वहां पर वो संघ प्रमुख मोहन भागवत से बातचीत करेंगे। कहा जा रहा है कि यहीं से 2024 के चुनाव की जो रणनीति है उस पर चर्चा होगी। और ये भी कहा जा रहा है कि विजयदशमी के उद्बोधन में संघ प्रमुख ने जिन बातों को चर्चा की थी उन्हीं बातों पर, उन्हीं मुद्दों पर चर्चा होगी, जिसमें कई महत्वपूर्ण मुद्दे हैं, जिसमें जनसंख्या नियंत्रण सहित कई ऐसे मुद्दे हैं उस पर वहां पे चर्चा होगी। अगर बात की जाए संगम नगरी प्रयागराज की, तो आज सुबह के मुखिया का जो आगमन है वो करीब 1 बजे से हो चुका है और वहां पे वो संघ प्रमुख के साथ बातचीत कर रहे हैं, क्योंकि मुख्यमंत्री का ये जो कार्यक्रम है पूरी तरीके से उनका जो है रिजर्व रखा गया है, तो मीडिया को कहीं ना कहीं से मुख्यमंत्री के इस कार्यक्रम से दूर रखा गया है। लेकिन जिस तरीके से वहां पे जो तस्वीरें हैं और जो पहले की जो प्रेस वार्ता हुई है संघ के माध्यम से, उससे कहा जा रहा है कि 2024 का जो चुनाव है उसमें जो रणनीतियां हैं उस पर वहां चर्चा होगी। संघ प्रमुख डॉक्टर मोहन भागवत सहित संघ के कई पदाधिकारी भी वहां पे मौजूद हैं। जी नंदिनी।
इसके बाद क्या CM योगी का कोई और भी कार्यक्रम होगा वहां पर?
नहीं नंदिनी, चूंकि जितना भी अभी तक उनका कार्यक्रम जो अभी तक सार्वजनिक किया गया है उसमें मुख्यमंत्री का कार्यक्रम है वो सीधे संघ के कार्यालय पर जाएंगे, जो भी प्रयागराज के यमुना पार गौहनिया स्थित वात्सल्य परिसर में किया गया है। और जो ये इनकी बैठक है वो 13 तारीख से शुरू थी संघ की बैठक, वो 19 तारीख को खत्म हो चुकी है। कल संघ में ही प्रेस वार्ता की गई। प्रेस वार्ता के दौरान बताया गया कि कई राजनीतिक या कई सामाजिक मुद्दों पर संघ के द्वारा इस बैठक में चर्चा की गई है और उन्होंने जो चर्चा की है उन्हीं मुद्दों पर संघ प्रमुख डॉक्टर मोहन भागवत मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से विचार विमर्श करेंगे। और कहा जा रहा है कि 2024 का जो चुनाव है उस पर भी रणनीति तय होगी। अब इनका ये जो कार्यक्रम, इसके बाद इनका कहीं कार्यक्रम प्रयागराज में नहीं है। कहा जा रहा है कि 2 बजे के करीब मुख्यमंत्री लखनऊ के लिए उड़ान भरेंगे। जी नंदिनी।
देखा जाए पवन तो 2024 का जो चुनाव है वो तो होना ही है, लेकिन अभी इधर नगर निगम का चुनाव भी इधर पास आ रहा है।
बिल्कुल नंदिनी, निकाय चुनाव की जो तिथियां हैं वो कहीं ना कहीं नजदीक है और ऐसे में जो राजनीतिक दल है वो जमीनी स्तर पर लगातार कार्य कर रहे हैं। अगर बात की जाए जनपद प्रयागराज की, तो जनपद प्रयागराज में सूबे के उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य अभी कुछ ही दिनों पहले प्रयागराज के दौरे पर थे। उन्होंने सर्किट हाउस में पदाधिकारियों से, कार्यकर्ताओं से मुलाकात की और उन्होंने निकाय चुनाव में अच्छे तरीके से कार्य करने की या कई रणनीतियों पर उन्होंने चर्चा की है। तो निश्चित रूप से जो निकाय चुनाव है उस पर भी पार्टी कहीं ना कहीं काम कर रही है। हालांकि जो मुख्यमंत्री का कार्यक्रम है उसमें निकाय चुनाव की कहीं भी कोई चर्चा अभी तक नहीं हुई, तो इसलिए नहीं कहा जा सकता है कि निकाय चुनाव के लेके मुख्यमंत्री की संघ से कोई बैठक होगी या वार्ता होगी। जो कि संघ की जो वार्ता की जो बातें सामने आई है उसमें जनसंख्या नियंत्रण से लेकर सभी वर्गों से वार्ता सहित संघ के कई ऐसे कार्यक्रम है जिसमें संघ प्रमुख डॉक्टर मोहन भागवत से मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ वार्ता करेंगे। जी नंदिनी।
जानकारी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका पवन।
लखनऊ के आशियाना में कथा ग्राउंड में चल रहे उत्तर प्रदेश महोत्सव के कार्यक्रम में यूपी के वन एवं पर्यावरण मंत्री अरुण सक्सेना शामिल हुए। बता दें 31 अक्टूबर तक आयोजित इस मेले में सांस्कृतिक समारोह के मुख्य अतिथि के रूप में वन एवं पर्यावरण मंत्री डॉक्टर अरुण सक्सेना ने प्रदर्शनी का जायजा लिया। इसके साथ ही मंत्री अरुण सक्सेना ने योगी सरकार द्वारा पहले कार्यकाल की शुरुआत के साथ ही ODOP योजना के बारे में प्रशंसा की। वहीं प्राइम टीवी के संवाददाता रितेश श्रीवास्तव ने वन मंत्री से सवाल किया कि अवैध आरा मशीन और पेड़ों के कटान पर क्या कार्रवाई होगी, जिस पर जवाब देते हुए वन एवं पर्यावरण मंत्री अरुण सक्सेना ने कहा कि प्रदेश में कहीं भी अवैध आरा मशीन चलाने वालों पर कार्रवाई करने की बात कही गई।
आशियाना में मौजूद हैं, उत्तर प्रदेश महोत्सव यहाँ पे चल रहा है। हमारे साथ बात करने के लिए वन एवं पर्यावरण मंत्री अरुण कुमार सक्सेना जी हैं। मैं उनसे बात करूंगा कि किस तरह का सांस्कृतिक कार्यक्रम यहाँ चल रहा है। आपने यहाँ पे देखा, जायजा लिया, कैसा कार्यक्रम ये लग रहा है देखने में आपको?
सृजन फाउंडेशन ने आज यहाँ जो उत्तर प्रदेश महोत्सव का आयोजन किया है वो बहुत ही अच्छा है। अभी मैंने स्टॉल्स देखे हैं और ये स्टॉल ख़ास तौर से ODOP से कनेक्टेड हैं, वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट। उसके अलावा जो हमारे आदिवासी लोग हैं जो जंगल से जड़ी बूटियाँ लाते हैं उनका है, जो महिलाएं घरों पर काम करके चीज़ें बनाती हैं उनके लिए है। तो मैं कहूँगा ये मेला एक तरह से उन लोगों को मार्केट प्रदान करता है जिनका नया नया काम है और विभिन्न नमकीनें हैं जो लोग देखते हैं, विभिन्न मसाले हैं और कपड़े हैं। इस तरह से मैं कहूँगा ये मेला बहुत अच्छा है। इस तरह के मेले आयोजित होना चाहिए। ये स्वस्थ मनोरंजन भी देते हैं और लोगों को रोज़गार भी देते हैं।
तो ये इस मेले में जैसे ये नक्काशी लकड़ी के जो लकड़ी पे जो नक्काशी होती है उन पर क्या कहेंगे आप? क्या इन लोगों के लिए आपकी तरफ से आपसे आपके विभाग से किसी प्रकार की सुविधा दी जाती है नहीं?
जो लोग लकड़ी का कार्य बना रहे हैं मैं उन्हें बधाई दूंगा और उनका बहुत बहुत सम्मान करता हूं। लकड़ी के चीज़ें इस्तेमाल होना चाहिए और उन्हें अच्छे से अच्छा खूबसूरत बनाना चाहिए। हमारे यहाँ लकड़ी का इस्तेमाल और देशों के मुकाबले में कम है। पर कैपिटा लकड़ी का जो कंजम्पशन है कम है और लकड़ी को जलाया नहीं जाना चाहिए, उसकी एक से एक खूबसूरत चीज़ बनाई जाना चाहिए।
सर, ये वन और पर्यावरण पे क्या कहना चाहेंगे? जिस तरीके से लकड़ी के कटान जगह जगह हो रहे हैं, आरा मशीन लग रहे हैं जगह जगह, उन पर क्या कार्रवाई आपकी तरफ से? ये पहले भी ये बातें कही गई हैं आपकी तरफ से कि जो भी अवैध आरा मशीन होंगे उन पर कार्रवाई की जाएगी।
मैं पुनः यही कहूँगा, जो भी अवैध आरा मशीन चल रही हो आप बताएं, मैं उसके खिलाफ कार्रवाई कराऊंगा।
तो आपने देखा साफ तौर पर वन एवं पर्यावरण मंत्री अरुण कुमार सक्सेना का कहना है कि किसी भी प्रकार का अगर कहीं भी अवैध आरा मशीन या इस तरीके की पेड़ कटान की बातें कहीं हो रही हैं, अगर उन्हें जानकारी होगा तो उस पर कार्रवाई की जाएगी। कैमरामैन विजय के साथ रितेश श्रीवास्तव, prime TV Lucknow.
सूबे के नगर विकास मंत्री एके शर्मा ने प्रदेश में बाढ़ प्रभावित जिलों का निरीक्षण किया। बता दें, एके शर्मा ने आजमगढ़, मऊ, बरेली मंडली के प्रभारी मंत्री भी हैं। वहां भी उन्होंने दौरा करके अधिकारियों को जरूरी दिशा निर्देश दिए और नगर विकास मंत्री ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए इन इलाकों की समीक्षा भी की। जानकारी के मुताबिक अभी कई जिलों में भारी बारिश के कारण बाढ़ की स्थिति बनी हुई है। जानकारी के मुताबिक अभी भी कई जिलों में पानी भरा हुआ है, जिससे जनजीवन प्रभावित है।
सिंगापुर गवर्नमेंट के ट्रेड और इंडस्ट्री मिनिस्ट्री के senior director mister Francis Chong यहाँ लखनऊ की विजिट पे थे। कई उच्च अधिकारियों, मुख्य सचिव वगैरह से मिलने के बाद, चूँकि हमारा और उनका पुराना नाता रहा है, काम किया गया है। हम जब दिल्ली में MSME मंत्रालय के जब सचिव थे तो उनकी मिनिस्ट्री के साथ हमने सिंगापुर से एक पार्टनरशिप की थी।
लखनऊ में नगर विकास मंत्री एके शर्मा ने सिंगापुर गवर्नमेंट के ट्रेड एंड इंडस्ट्री मिनिस्ट्री के सीनियर डायरेक्टर फ्रांसिस चोक से अपने आवास पर मुलाकात की। ये मुलाकात एक शिष्टाचार भेंट थी, लेकिन इस मुलाकात में कई अहम मुद्दों पर चर्चा हुई। इसके साथ ही नगर विकास मंत्री एके शर्मा ने बताया कि prime TV से बातचीत में ग्लोबल इन्वेस्टमेंट समिट में सिंगापुर यूपी का सहयोगी होगा। साथ ही उन्होंने कहा कि सिंगापुर भारत का बहुत विश्वास पात्र सहयोगी रहा है। हम उनका जितना उपयोग यूपी के विकास के लिए कर सके उतना बेहतर होगा।
सिंगापुर गवर्नमेंट के ट्रेड और इंडस्ट्री मिनिस्ट्री के senior director mister Francis Chong यहाँ लखनऊ की विजिट पे थे। कई उच्च अधिकारियों, मुख्य सचिव वगैरह से मिलने के बाद, चूँकि हमारा और उनका पुराना नाता रहा है, काम किया गया है। हम जब दिल्ली में MSME मंत्रालय के जब सचिव थे तो उनकी मिनिस्ट्री के साथ हमने सिंगापुर से एक पार्टनरशिप की थी।
Honor for Minister A.K. Sharma to welcome me to his home. I was happy that we are renewing old friendship with Minister Sharma, because when he was the Secretary for Union Ministry for MSME, we were starting to work together.
Bareilly के थाना किला क्षेत्र के चंदन नगर में बेटे ने अपनी मां की चाकू के साथ गोदकर हत्या कर दी। बता दें, शराब के लिए पत्नी से पैसे मांगने को लेकर झगड़ा हो गया था। फंसी बीच आरोपी मां बीच बचाव करने आई, तभी आरोपी ने मां पर चाकू से हमला कर दिया और मां की मौके पर ही मौत हो गई। वहीं पर पत्नी गंभीर रूप से घायल हो गई। फिलहाल पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है और आगे की कार्रवाई शुरू कर दी है।
के थाना किला में शाम को एक सूचना प्राप्त हुई कि एक व्यक्ति ने अपनी माता को और अपनी पत्नी को चाकू मारा है। इसमें माता की मृत्यु हो गई, पत्नी को हॉस्पिटल ले जाया गया है। और लड़ाई का कारण कुछ ये था कि पति और पत्नी में कुछ आपसी विवाद था। बेटा जो है शराब के नशे में था, जिसमें माता ने बीच बचाव करने की कोशिश की। उसमें माता जो है उसको उसने चाकू से कमर पर कई बार 2-3 बार वार किया, उसमें उसकी मृत्यु हो गई। पत्नी को भी चाकू से काफ़ी चोटें आई हैं, उसको अस्पताल भर्ती करवाया गया है।
क्या आरोपी को गिरफ्तार कर लिया गया है?
आरोपित इसमें पुलिस की हिरासत में है।
नोएडा के sector 167 the golden plum society में एक बार फिर से एक खौफनाक तस्वीर सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई। बता दें, एक आवारा कुत्ता एक मासूम बच्ची को काटने दौड़ा, मगर वहां तैनात गार्ड ने उसे डंडा मारकर भगाया। गनीमत बात रही कि बच्चा वहां मौजूद गार्ड की वजह से बच्ची को कोई नुकसान नहीं हुआ। औरैया में सदर कोतवाली क्षेत्र के नई बस्ती सैनिक कॉलोनी में देर रात को चोरों ने एक मकान का ताला तोड़कर उसमें रखे जेवरात समेत अन्य सामान पार कर दिए, जिसके बाद पड़ोसियों ने टूटे ताले देखकर घटना की जानकारी घर के मालिक को जानकारी दी, जिसके बाद घर की मालकिन ने पुलिस को इस वारदात की जानकारी दी, जिसके बाद पुलिस मामले की जांच कर रही है।
अब मुझे तो कुछ मालूम नहीं, हम तो थे नहीं, हम तो कानपुर थे।
कहाँ थे आप लोग? कब से?
2 अक्टूबर को गए हुए थे, दामाद का एक्सीडेंट हो गया था।
क्या क्या तो फिर आपको कैसे सूचना मिली यहाँ पर, कैसे घटना घटी?
सुबह बगल वाले लोग गए थे कूड़ा वूड़ा डालने, तो उन्होंने देखा ताला टूटा, तब उन्होंने कॉल की, तब हमको जानकारी हुई।
क्या मानना है, कितना नुकसान होगा आपका?
मेरा बहुत नुकसान हो गया। हाल फिलहाल अभी हमने देखा नहीं, मेरे पूरे लॉकर वॉकर सब टूट गए, बिटिया का भी जेवर था वो भी सब चला गया, मेरा तो था वो तो चला ही गया।
देवरिया में रुद्रपुर थाना क्षेत्र के तिवारी टोला में दूध बेचने गए बच्चों की लड़ाई हो गई, जिसके बाद शिकायत करने गए बच्चों को लेकर पहुंचे पिता पर दबंगों ने धारदार हथियार से हमला कर दिया। वहीं इस वारदात की लिखित तहरीर पीड़ित ने 15 अक्टूबर को रुद्रपुर थाने में की, लेकिन पुलिस प्रशासन की तरफ से कोई भी कार्यवाही नहीं की गई, जिसके बाद पीड़ित ने पुलिस अधीक्षक से न्याय की गुहार लगाई है।
साहब, हम रुद्रपुर गए थे हमारा लड़का दूध देने। उसके बाद वो थोड़ी थोड़ी बात के लिए लफड़ा किया। हम तो सुलझाने गए, हमको तलवार से मारा, मार के पूरी तरह घायल कर दिया। गांव वाले देखे, वीडियो बनाए। उसके बाद हम थाने पर डायरेक्ट हमको लेकर गए लोग। तो कोतवाल साहब बोले यहाँ से लेकर जाओ, कोई सुनवाई हमारी नहीं हुई।
कौन था जो आपको तलवार से मारा था और किस बात का विवाद था?
गगन चौहान। कोई बात नहीं थी। हमारा लड़का दूध देकर आ रहा था, उसके लिए हमारा लड़का हमारे पास बोला कि हमारे पापा हमको मारा ये है। उसी समय हम उसको समझाने के लिए गए, उसी वही बात।
नोएडा सेक्टर 39 थाना क्षेत्र के सेक्टर 100 की एक सोसाइटी में कुत्तों के हमले से घायल 7 महीने के बच्चे की सोमवार देर रात को उपचार के दौरान मौत हो गई थी। इस घटना से नाराज कई स्थानीय लोगों ने सोसाइटी के बाहर प्रदर्शन करते हुए कैंडल मार्च निकाला। प्रदर्शनकारियों में कई महिलाएं और बच्चे भी शामिल थे। इसके साथ ही उन्होंने मांग की सोसाइटी को डॉग फ्री किया जाए।
हमने सारे रेजिडेंट्स ने इकट्ठे होके कैंडल मार्च किया है। It was a peaceful march उस बच्चे के लिए, 7 महीने के बच्चे के लिए, जो कि जिसका कसूर भी नहीं था और वो इस दुनिया से चला गया। क्यों? क्योंकि उसके ऊपर अटैक हुआ और हम कुछ नहीं कर पाए, being the residents of the society. It's such a shameful act for all of us कि हम लोग के बार बार सोसाइटी में इंसिडेंट्स होते रहे, होते रहे, होते रहे। According to the data, in the last 12 months 18 to 20 incidents have been reported.
But किसी की एफआईआर नहीं है।
Report.
आज हमने लोटस बुलेवर्ड में करीब हज़ारों से ऊपर रेजिडेंट्स ने, बच्चों ने, सब ने मिलकर के कैंडल मार्च किया है। जो बच्चा 7 महीने का, जिसको डॉग अटैक में बच्चे की जान गई है, बहुत ही दुखद घटना थी और हम सब ने आज उसकी आत्मा की शांति के लिए एक कैंडल मार्च निकाला है और अपना प्रोटेस्ट नोएडा अथॉरिटी और सारी अथॉरिटीज़ के अगेंस्ट में जो जिम्मेवार हैं इस घटना के लिए। हमारी अपील है नोएडा अथॉरिटी से, रितु महेश्वरी से जो सीईओ है यहाँ की, कि वो इमीडिएटली यहाँ से डॉग्स को, सारे डॉग्स को बाहर निकालें और जो उनकी जगह है शेल्टर में वहाँ भेजें, कि दोबारा इस तरह की घटना ना होने पाए।
खबर औरैया जिले से है, जहां पर 40 साल पुराना सेंगू नौ पुल किसी बड़े हादसे को दावत देता नजर आ रहा है। जानकारी के मुताबिक एक तरफ पुल की सड़क से गड्ढे के साथ साथ सरिया दिखाई पड़ने लगी, तो वहीं दूसरी तरफ पुल के किनारे लगी रेलिंग टूट चुकी है। इसके साथ ही ये पुल कई गांव और कस्बों के आवागमन का जरिया है, जिसके बावजूद भी प्रशासन तरफ से कोई सख्त कदम नहीं उठाया जा रहा है।
हाँ, वो मेरे संज्ञान में है। हम लोग कल ही उस रोड का दौरा डीएम साहब, चौधरी साहब के साथ हम लोगों ने किया है, हमारे स्टाफ के साथ में। उस पुल का हमने एस्टिमेट बना के भेजा हुआ है। रेलिंग वगैरह काम तब तक टेम्परेरी हम लोग उसमें लगवा देंगे, सब कुछ पैरामीटर्स लगा देंगे रेलिंग में, रस्सी या कुछ ऐसा बनवा के या टेप वगैरह, जिससे कि एक्सीडेंट ना होने पाए। और जैसे ही पैसा सैंक्शन होता है हम उस पुल की मरम्मत करा देंगे। और तब तक जो गड्ढों की स्थिति है, गड्ढों की स्थिति ये है कि हम उन पर कंक्रीट की लेयर डलवा के नीचे ऊपर से बिटुमिनस पैच लगवा देंगे, जिससे कि यातायात में कोई असुविधा नहीं। और ये हम काम चूँकि बरसात के बीच में काम शुरू करा था, बंद हो गया था, लेकिन ये अब एक दो दिन में काम शुरू हो जाएगा और दिवाली से पहले पहले हम ये जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है उन पर पैच वगैरह बनवा देंगे।
ये बताइए, ये सेंगन नदी है जो ये रेलिंग टूटी हुई है, ये कब से टूटी पड़ी है लगभग?
जी। ये काफ़ी दिन हो गए सब टूटे हुए।
अब तो इससे मतलब कितने ये रोड कितनी चलती है?
ये रोड बहुत चलती है और इस पे हादसा होने के बहुत ही चांसेस रहते हैं क्योंकि ज़्यादा रोड ये चलती है और सिंगल रोड तो है ही। और प्रशासन इसका कोई भी अभी तक सुनवाई नहीं कर रहा है।
फिलहाल के लिए उत्तर प्रदेश की खबरों में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime TV.
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।